तो लीजिए एक और नया एपिसोड लेकर हाजिर हो गया हूं मैं मनीष शर्मा, और आप देख रहे हैं Jan Gan Man Reacts, यानी आपका अपना चैनल। सर्च करना हो तो at the rate J G M reacts, इस आईडी के जरिए आप हम तक पहुंच सकते हैं। और अगर सर्च करे बिना आना हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नए नोटिफिकेशन लगातार मिल सकें। और आज का हमारा जो टॉपिक है एकदम clear cut top ten, top ten Sunny Deol. आप कहेंगे ये तो पहले भी बनाया था, लेकिन टॉप टेन पहले बनाया था ग्रॉस का, इंडिया नेट के अंदर क्या कलेक्शन, कलेक्शन का बनाया था। और आज क्या है? आज है top 10 footfall, यानी वो कौन सी फिल्में हैं जिसके अंदर सबसे ज्यादा लोग देखने पहुंचे हैं। हम्म, पिछली बार कई फिल्में छूट गई थी। क्यों? क्योंकि वो ग्रॉस के अंदर तो आ रही थी, कलेक्शन के अंदर तो आ रही थी, लेकिन फुटफॉल वाला उसमें मीटर नहीं था। फुटफॉल मीटर एकदम अलग है और कलेक्शन वाला मीटर अलग है। तो इन दोनों में फर्क क्या है, इसके बीच भी बात करते चलेंगे और साथ में डेटा भी देखते चलेंगे और बात करते चलेंगे। तो चलिए नंबर टेन पर कौन सी फिल्म है? Number ten Sunny Deol top ten footfall में कौन सी फिल्म है? ये फिल्म है इंसानियत। ये फिल्म आई थी अमिताभ बच्चन के साथ में ग्यारह मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को। ये वो दौर था जब सनी पाजी एकदम अपने हाइट पर थे, है ना। और उस समय इसकी जो कमाई थी पांच करोड़ पिचहत्तर लाख की कमाई थी और ये फिल्म फ्लॉप थी। <laughs> आप कहेंगे फ्लॉप, इसका बजट काफी था, और लेकिन ये इसके बाद भी इस फिल्म को देखने एक करोड़ दस लाख लोग पहुंचे थे और इसीलिए फुटफॉल के अंदर जगह है। लेकिन जब आप इस फिल्म को लेके जाएंगे कलेक्शन में तो ये फिल्म जगह नहीं बना पाएगी। लेकिन फुटफॉल क्योंकि इतने ज़्यादा थे, उस समय के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन थे और, अ, sunny deol थे, तो कहीं ना कहीं फिल्म को देखने लोग पहुंचे थे। हालांकि फिल्म चली नहीं। इसके बाद बात करते हैं नंबर नौ पे कौन सी फिल्म है। नंबर नौ पर जो फिल्म है वो है the hero, love story of the spy. ये प्रीति जिंटा और sunny deol इसमें, अ, जासूस बने थे sunny deol. और ग्यारह अप्रैल दो हज़ार तीन को ये फिल्म आई थी और ये फिल्म आई थी गदर के बाद। हाईली एक्सपेक्टेशन थी, मतलब, अ, पहले गदर आई, उसके बाद दो हज़ार एक के बाद ये फिल्म आई। तो ये नौवें नंबर पर है। इसमें कमाई थी छब्बीस करोड़ रुपए की। अब ज़रा गदर से अगर तुलना करेंगे तो आप देखेंगे गदर के बाद फिल्म आई और गदर से एक तिहाई कमाई है इसकी खाली। और लेकिन फुटफॉल इसका भी कम नहीं था, फुटफॉल था एक करोड़ चौबीस लाख। उस समय की ये अ-, मतलब, अ, बहुत ज़्यादा फुटफॉल वाली फिल्मों में शामिल है जिसमें अच्छे खासे लोग आए थे फिल्म देखने के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं अगली फिल्म की तरफ, और अगली फिल्म की, अ, तरफ बढ़ेंगे तो ये वो नाम है जो बार-बार सुनाई देता है हमारे चैनल पर, बार-बार नाम लिया जाता है और बार-बार कहा जाता है कि और वंस मोर वंस मोर। ये फिल्म है घातक।
आठवें नंबर पर फिल्म है, 8 नवंबर 1996 को फिल्म आई थी और इसने कमाई की थी 15 करोड़ 23 लाख रुपए। इंडिया नेट कलेक्शन की हम ये बात कर रहे हैं, ग्रॉस की, वर्ल्ड वाइड या ग्रॉस की बात नहीं कर रहे हैं। फुटफॉल इस फिल्म का अगर आप देखोगे तो 1.5 करोड़ से ज़्यादा है, 1 करोड़ 58 लाख। हम्म, काफ़ी ज़्यादा फुटफॉल माना जाता है ये। आज भी फिल्में तरस जाती हैं यहाँ तक पहुँचने के लिए। हमने लगातार देखा है जो फिल्में बहुत चली हैं वो तो चली हैं, लेकिन बाकी फिल्में तो इस आंकड़े के आसपास भी नहीं पहुंच पाती हैं। 1 करोड़ 58 लाख, गजब है यार, गजब। खैर ये, ये फिल्म ऐसी है जिसको लोग बार बार देखते हैं, कई बार देख चुके हैं और इसीलिए इसके सीक्वल की बात करते हैं। और ऐसी एक और फिल्म है जो अगला नंबर है, नंबर 7 पे, वो भी ऐसी ही फिल्म है जिसके सीक्वल का इंतजार किया जा रहा है। कह रहे हैं जल्दी लाइए सर, जल्दी लाइए, जल्दी लाइए इंडियन 2। 26 अक्टूबर 2001 को फिल्म आई थी और इसने कमाई की थी 24 करोड़ 21 लाख रुपए। इंडिया नेट के अंदर कलेक्शन की हम बात कर रहे हैं और इस फिल्म के डायलॉग्स, इस फिल्म के सीन लोगों को अब भी याद हैं। और 26 अक्टूबर 2001 को आई इस फिल्म ने 1 करोड़ 60 लाख लोग देखने पहुंचे थे, 1.5 करोड़ से ज़्यादा। ऐसे नहीं कहा जाता इनको सुपरस्टार। सनी पाजी का रुतबा जो है ऐसे ही बड़ा नहीं है। हालांकि एक वो दौर हमने देखा है जब बहुत सारी फिल्में नहीं चली, लाइन से नहीं चली। और अगर आप लेकिन आज भी देखेंगे उनके सम उम्र में जो हम उम्र कलाकार हैं वो क्या कर रहे हैं और सनी पाजी क्या कर रहे हैं, तो आपको फ़र्क समझ में आएगा। सनी पाजी के साथ ये तो सिर्फ ये नहीं है कि फिल्म वाला, उन्होंने कई फिल्में प्रोड्यूस भी करी हैं और उसका नुकसान भी उन्हें उठाना पड़ा, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, वो डटे रहे हैं। आज भी हीरो हैं, जबकि उनके साथ के कलाकार साइड रोल में आ चुके हैं, विलन बन चुके हैं। खैर ये बड़ा फर्क है, बड़ा फर्क है। और नंबर 6 पे बात करें, नंबर 6 पे फिल्म आ, ये है जीत। सुपरहिट हुए थे इसके गाने, गजब सुपरहिट हुए, सलमान के साथ नजर आए थे। तेईस अगस्त उन्नीस सौ छियानवे की फिल्म है, कमाई 16 करोड़ 13 लाख और फुटफॉल तकरीबन पौने दो करोड़। जी हाँ, पौने दो करोड़, एक करोड़ तिहत्तर लाख का फुटफॉल था इस फिल्म के लिए। और आ, सब लोग याद करते हैं इस फिल्म को, थोड़ा नेगेटिव कैरेक्टर था तो इसलिए भी याद करते हैं, लेकिन ये फिल्म भी खूब चलने वाली फिल्मों में शामिल है, यादगार फिल्मों में शामिल है। इसके बाद बात करें तो नंबर 5 पे फिल्म है, अगेन ये फिल्म वो फिल्म थी जो ग्रॉस वाली जो फिल्म है, कलेक्शन वाली फिल्म है, उसमें जगह नहीं बना पाई थी। क्योंकि एक तो एक क्या होता है कि वक्त के साथ में, जैसे मान लीजिए अब से 20 साल पहले की फिल्म है तो उसकी कमाई छोटी है, क्योंकि महंगाई मीटर के हिसाब से कभी काम करें, चलिए वो थोड़ी सी मेहनत का काम ज़्यादा है महंगाई मीटर वाला, वो भी काम करेंगे कभी। महंगाई मीटर के हिसाब से सनी पाजी की 20-25 फिल्मों का हिसाब किताब लेके आएंगे कि अगर वो आज के हिसाब से कंपेयर किया जाए तो कितना कमाएंगे, ये एक, एक अलग आइटम। लेकिन अभी ये देखें तो जिद्दी ने कमाई की थी 18 करोड़ अड़तीस लाख रुपए 1997 के अंदर।
और फुटफॉल था एक करोड़ पिचासी लाख। ऑसम ऑसम, एक करोड़ पिचासी लाख का फुटफॉल, करीब करीब दो करोड़ ही पहुंच गया। तो ऐसी, फिर वही मैं कह रहा हूं, ऐसे नहीं सुपरस्टार कहा जाता है इन्हें। और सनी पाजी की अगले बात करें, नंबर चार पे कौन फिल्म, अब आप धीरे धीरे समझते जाएंगे। अब ऊपर की जो फिल्म है इसका अंदाजा लगभग लगभग सबको लग जाएगा, लग जाता है कौन सी है, बस नंबर का हेरफेर रहता है। बल्कि आपने तो अंदाज भी लगा लिया होगा नंबर वन और नंबर टू फिल्म कौन सी है। लेकिन चलिए नंबर चार की बात कर लेते हैं पहले। नंबर चार पर डर, डर फिल्म। अगेन ये फिल्म वो थी जो ग्रॉस में जगह नहीं बना पाई थी, कलेक्शन के अंदर जगह नहीं बना पाई थी, क्योंकि इसकी कमाई सिर्फ दस करोड़ थी, दस करोड़ तिहत्तर लाख। shahrukh khan के साथ फिल्म, ये तो वो फिल्म थी जिससे बड़े सारे पंगे हुए थे जी बॉलीवुड में, बड़े सारे पंगे हुए थे। ये फिल्म थी जहां के बाद सनी पाजी और shahrukh khan का थोड़ा मनमुटाव हुआ, आमिर खान के साथ भी थोड़ा टकराव हुआ। बड़ा दिलचस्प किस्सा आमिर खान बताते हैं कि इस फिल्म को आमिर खान को करना था पहले, शाहरुख से पहले आमिर खान को मिली थी, लेकिन आमिर खान एक शर्त पे अटक गए कि भैया कौन कितने थप्पड़ मारेगा फिल्म के अंदर। तो फिल्म में sunny deol को ज़्यादा थप्पड़ मारने थे, तो आमिर खान को ये बात पसंद नहीं आई। उन्होंने कहा ये थप्पड़ तो या तो बराबर के पड़ेंगे या नहीं होंगे। तो अब यश चोपड़ा जी ने मना कर दिया इसके लिए, तो आमिर खान ने फिल्म नहीं करी कि मैं ज़्यादा थप्पड़ तो नहीं खा सकता। तो नेगेटिव किरदार करने के लिए रेडी थे, लेकिन वो ज़्यादा थप्पड़ खाने को तैयार नहीं थे। खैर चलिए, इसके फुटफॉल बहुत शानदार रहे, सुपरहिट फिल्म थी, करीब करीब दो करोड़ सिर्फ एक लाख कम है, एक करोड़ निन्यानवे लाख। चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को फिल्म आई थी। और उसके ऊपर चलें, नंबर तीन पर जो फिल्म है, नंबर तीन पर जो फिल्म है वो है gadar 2। 530 करोड़ के आसपास का कलेक्शन हो चुका है। आ, इसी साल फिल्म रिलीज हुई, आप सब जानते हैं, आप सबकी फेवरेट फिल्म, इस पे हमने बहुत चर्चा की अपने चैनल के अंदर। और आज भी जब सनी पाजी का बर्थडे था तो उन्होंने केक काटा इसी को लेके, gadar 2 का ही केक काटा अपने छियासठवें जन्मदिन पर। और ये फिल्म नंबर तीन पर है। अब सवाल है और टॉप टू फिल्में कौन सी, एक का तो अंदाजा आपको तुरंत लगा लिया होगा, बल्कि हो सकता है आपने दोनों का भी लगा लिया हो। नंबर टू पर है Border, Border फिल्म, करीब करीब चालीस करोड़ का इसका बिजनेस था हिंदी नेट के अंदर, उनतालीस करोड़ पैंतालीस लाख। तेरह जून उन्नीस सौ सत्तानवे को फिल्म आई थी, तीन करोड़ सत्तर लाख लोग देखने पहुंचे थे फिल्म, तीन करोड़ सत्तर लाख लोग। कनाडा से चलता ना टसल वसल, तो उनको दिखा दो, हमारे यहाँ तो इतने लोग फिल्म देख लेते हैं जितनी तुम्हारी पॉपुलेशन नहीं है। <laughs> ये बड़ा मजेदार है। तेरह जून नाइनटीन नाइंटी सेवन को फिल्म आई थी, नंबर दो पर फिल्म है रैंकिंग में, और नंबर एक पर आपकी फेवरेट फिल्म जिसका नाम आज भी चल रहा है, जिसका सिक्का आज भी चल रहा है, गदर। गदर का सिक्का ऐसा चला कि gadar 2 भी हिट हो गई और अब गदर थ्री की भी चर्चा हो रही है। कमाई छिहत्तर करोड़ अट्ठासी लाख दो हज़ार एक में।
यानी अब से तेईस साल पहले छिहत्तर करोड़, आज तो ना जाने कितने हो जाएंगे। तो फुटफॉल पाँच करोड़ से ऊपर था। हालांकि फिर कह रहे हैं इसके दावे अलग अलग हैं। अनिल शर्मा जी से जब बात होती है पंद्रह करोड़ से नीचे कभी बात नहीं करते। हालांकि जो ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जो ये डाटा है वो इतना ही है, पाँच करोड़ पाँच लाख, लेकिन अनिल शर्मा तो कहते हैं पंद्रह करोड़ सोलह करोड़ लोग देखने पहुंचे थे, पाँच करोड़ लोग तो आज भी जिंदा हैं। हालांकि अब उनकी बात में से कितना सही माना जाए कितना नहीं माना जाए, लेकिन तमाम ओटीटी के आने के बाद भी, तमाम दिक्कतों के बाद भी, ये मल्टीपल भाषाओं में ना आने के बाद भी, विदेशों में अच्छा प्रमोशन ना होने के बाद भी Gadar 2 ने साढ़े तीन करोड़ से ऊपर का फुटफॉल है उसका, जो बहुत शानदार है, बहुत शानदार है। खैर चलिए, ये टॉप टेन है और टॉप टेन उम्मीद करता हूँ ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। और कुल मिलाकर कहानी वही है, सनी पाजी जैसा कोई नहीं, गजब फिल्में हैं, लेकिन वही होता वक्त के साथ चीज़ें चेंज होती हैं और वक्त के साथ बदलना पड़ता है। कई बार बदलने की कोशिश भी की है, कुछ कामयाब होते हैं, कुछ कामयाब नहीं होते हैं, गिरते हैं शह सवारी मैदान में जंग में, वो शख्स क्या गिरे जो घुटनों के बल चले, और सनी पाजी ने घुटनों के बल चलना तो नहीं सीखा है, तो इसीलिए गिरे हैं, उठे हैं, चले हैं और फिर Gadar 2 बना डाली है। और अब तो लाइन लगी पड़ी है, जैसा मैं अपडेट आपको लगातार देता रहता हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको एपिसोड पसंद आया होगा और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एपिसोड कैसा लगा। और अगर नहीं किया सब्सक्राइब तो करते रहिए, क्योंकि मेरी कोशिश रहती है कि आ, सनी पाजी और देओल परिवार की कोई ना कोई एक खबर तो मैं आपके लिए रोज़ ढूंढ के लाऊं, और खबर ऐसी लाऊं जो झूठी ना हो, प्रमाणिक हो, सच्ची खबर हो। तो मुझे दीजिए इजाज़त, प्लीज़ सब्सक्राइब करें jan gan man reacts। नमस्कार।